Hey everybody, welcome to Coding Scenes. इस वीडियो में हम Switch और Exact देखने वाले हैं राउट्स के अंदर कहाँ पे यूज़ करना है। अभी के लिए अगर नहीं समझ में आए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, नज़रअंदाज करते हैं और जाते हैं पिछले वीडियो पे हमने जो किया था, यानी कि एक डायनेमिक राउट क्रिएट की थी, राइट। ऐप जेएस के अंदर आप देख रहे हो मैंने बोला था कि अगर स्लैश प्रोडक्ट डिटेल्स स्लैश कुछ भी आए, ठीक है, तो ये प्रोडक्ट डिटेल लोड करो और जो तुम डेटा स्लैश के बाद भेज रहे हो, यानी स्लैश प्रोडक्ट डिटेल के बाद स्लैश करके जो तुम डेटा भेज रहे हो वो मुझे चाहिए, जो मैंने यहाँ पे कोलन के बाद लिखा है, यानी प्रोडक्ट आईडी पर, राइट। इससे फ़ायदा ये है कि आप प्रोडक्ट डिटेल्स को मल्टीपल टाइम लोड कर सकते हो मल्टीपल चीज़ों के लिए, राइट। यानी कि let's say आपके पास प्रोडक्ट है तो प्रोडक्ट डिटेल्स बेसिकली बता रहा है कि किसके बारे में डिटेल दिखा रहे हो, product P one, product P two. तो मैं ये कर रहा था और इसलिए काम भी कर रहा है ना। सो अगर मैं पी टू करूँ तो this is about laptop detail आ रहा है, पी थ्री करूँ तो आपको पता है टैबलेट के बारे में आएगा, ठीक है। तो ये सही काम कर रहा है और मैं इस डेटा को यूज़ भी कर रहा हूँ। अगर मैं प्रोडक्ट डिटेल पे जाऊँ तो आप देख रहे हो यूज़ पैरा में हुक है जिसको मैं रिएक्ट राउटर डॉम, क्योंकि बेसिकली हम किसके साथ इंटरेक्शन कर रहे हैं, रिएक्ट में ही है, लेकिन बेसिकली हम राउटिंग के साथ खेल रहे हैं, नेविगेशन के साथ, एक पेज से दूसरे पेज, राइट। अब यहाँ पे तो रियल पेजेस होते नहीं है तो कंपोनेंट से काम चलाते हैं, और यहाँ पर रिएक्ट राउटर डॉम आपको वो इफेक्ट देता है, ठीक है। यूज़ पैरम मैंने इंपोर्ट किया और यूज़ पैरम फंक्शन जैसे कॉल होता है तो इस यूआरएल पे आप जो पास कर रहे हो, राइट, उसका डिटेल यहाँ पे आता है, लेकिन सिर्फ पैरम के रिलेटेड। तो नाम से पता चलता है पैरम्स मतलब क्या, पैरामीटर। तो मैंने स्लैश पी थ्री किया, ये मेरा पैरामीटर है, राइट। तो आप जो भी पास करोगे मुझे प्रोडक्ट आईडी पे मिल जाएगी, क्योंकि यही चीज़ मैंने यहाँ पे ऐप जेएस के अंदर, ये मेरा कांस्टेंट है, फिक्स है और ये चेंज होने वाला है, इसीलिए मैंने ये नाम दिया। तो जो चेंज होने वाला है उसके आगे आप कोलन लगा देते हो कि ये चीज़, अब मैं ये नहीं कह रहा कि product ID slash product ID बोल रहा, नहीं, मैं बोल रहा स्लैश कुछ भी और वो लोड कर दो। इवन दो आप स्लैश प्रोडक्ट आईडी भी करोगे ना तो भी काम कर जाएगा। ये देखो पी थ्री के अगर मैं स्लैश प्रोडक्ट आईडी करूँ तो भी आप अगर प्रिंट करोगे ना तो ये चीज़ मिलेगी, प्रोडक्ट आईडी ही मिलेगी as a value on product ID, ठीक है। इसका मतलब कि हर चीज़ वैलिड है आफ्टर स्लैश। तो ये तो ठीक है, यहाँ तक चल गया, लेकिन एक चीज़ में प्रॉब्लम है। पहला प्रॉब्लम कि मैं यहाँ पर अगर मैं प्रोडक्ट्स पे जाऊँ तो मैं इस पर क्लिक करूँ तो वहाँ पे आना चाहिए, राइट। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, मुझे यहाँ पे नेविगेशन लिंक अटैच करनी पड़ेगी। दूसरा मैं चाहता हूँ कि नॉर्मली आप एप्लीकेशन में देखते होगे कि कैसे रहता है। देखो अगर, अगर आप मान लो कि फोल्डर भी क्रिएट करते हो तो लेट्स से आपने एक फोल्डर क्रिएट किया नाम, लेट्स से प्रोडक्ट नाम से, ठीक है। सो प्रोडक्ट नाम से फोल्डर क्रिएट किया अपने पीसी में, फिर आप इसके अंदर और एक फोल्डर क्रिएट करते हो, मल्टीपल फोल्डर क्रिएट करते हो, तो एट the end ये आपको कैसे दिखाता है, ऐसे दिखाता है, राइट। अगर आप किसी एक सब फोल्डर के अंदर हो तो कैसा आएगा, प्रोडक्ट्स स्लैश Product one slash product P two, right, ऐसे कुछ दिखेगा, राइट। या फिर जनरली अगर आपको कहीं भी वेब पेज में ऐसे दिखता होगा कि product slash P one, product slash P two, इससे पता चलता है कि आप बेसिकली प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहे हो और प्रोडक्ट का नेक्स्ट क्या है उसका टाइप या डिटेल्स है देख रहे हो, राइट। तो ये नॉर्मल कन्वेंशन ही, मैंडेटरी नहीं है, लेकिन इससे पता चलता है, राइट, कि आप देखते हो ना, मतलब देखो अगर आप फोल्डर भी क्रिएट करते हो तो प्रोडक्ट नाम से मान लो अपने पीसी में, तो उसके अंदर आप मल्टीपल फोल्डर बना रहे हो, तो बेसिकली ये देखने में कैसा लगेगा आपको, आपको जो अपने सिस्टम डेस्कटॉप का नेविगेशन है वहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, प्रोडक्ट्स या पाथ क्या बनेगा, प्रोडक्ट्स स्लैश जो फोल्डर नाम दे रहे हो, तो इससे पता चलता है कि इसके अंदर का चीज़ देख रहे हो। तो ये नॉर्मल सा चीज़ है। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर जो मैं यूज़ कर रहा प्रोडक्ट डिटेल्स, तो ऐसा कैसा लग रहा है कि देखो देख तो रहे हो प्रोडक्ट के बारे में, लेकिन एक हर बार कुछ दूसरी चीज़ पर जाके देख रहे हो। तो मैं यहाँ पे क्या करना चाहता हूँ, मैं यहाँ पे ऐसे करना चाहता हूँ प्रोडक्ट्स, तो मैं बोल रहा slash products slash P one P two P three जो भी हो, मतलब मैं प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहा, राइट। वैसे आप यहाँ पे नाम कुछ भी दे सकते हो, इससे फ़ायदा ये है कि पढ़ने में पता चलता है कि अच्छा ये जो राउट है और ये राउट है इंटरकनेक्टेड है, मतलब ये है पूरा प्रोडक्ट दिखाओ और ये है इस प्रोडक्ट का पार्ट, मतलब कौन सा प्रोडक्ट है उसके लिए आपने बनाया, राइट। पढ़ने से पता चलता है कि यहाँ तक बोल रहे हो प्रोडक्ट्स और प्रोडक्ट्स के बाद आप जो भी दे रहे हो मतलब कुछ ना कुछ इसके रिलेटेड दिखा रहे हो। और अगर मैं प्रोडक्ट्स डिटेल लिख दूँ तो ऐसा लगेगा कि ये अलग चीज़ है कुछ, मतलब कि नहीं पता चलेगा, राइट, कि कहाँ से कहाँ आ रहा है, तो कोई मैचिंग ही नहीं है। नाम से ठीक है लेकिन नहीं पता चल रहा है ना कि कौन सा रिलेटेड है, इसलिए मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा प्रोडक्ट्स। तो आप, मैं अभी भी ये दोनों कैसा है कि ये दोनों अलग-अलग राउट है, राइट। यहाँ पे तो मैं बोल रहा कि अगर मैं स्लैश प्रोडक्ट स्लैश कुछ भी दूँ तो ये आना चाहिए, राइट। और उसके बाद मैं क्या करूँगा, यही चीज़ नेविगेशन वाले में ऐड करूँगा। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, प्रोडक्ट डिटेल्स में जाऊँगा, सॉरी कहाँ पे, प्रोडक्ट्स में, और यहाँ पे मैं इंपोर्ट करूँगा एक कंपोनेंट। आपको पता है कौन सा कंपोनेंट है, कंपोनेंट का नाम सिंपल है, import something from React router DOM. Package का नाम हमेशा याद रखना है क्योंकि हम डॉम के साथ खेल रहे हैं। और यहाँ पे जो आने वाला है अपने पास दो है, लिंक, ठीक है, और अपने पास है नैव लिंक। नैव लिंक कब, जब बेसिक कॉन्फ़िगरेशन आपको और ऐड करनी रहती है, जैसे एक्टिव क्लास कौन सा है, ये चीज़ मुझे बस नेविगेट करनी है तो मैं लिंक यूज़ करूँगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर बेसिकली इसके आगे, सॉरी एल आई के अंदर लिंक अटैच कर दूँगा, तो मैं इसको रैप कर दूँगा लिंक से। सो मैं लिख रहा लिंक, ठीक है, और इसके अंदर मैं मूव कर दूँगा ये चीज़, ठीक है। तो ये चारों ओर से, मतलब बेसिकली मैंने बोला इस पर एंकर टैग लगाओ, राइट। अब ये टू मतलब क्या, ये बता रहे हो कहाँ पे जाने का है, तो मैं क्या बोलूँ इस पर, बेसिकली आपको जो नाम देना रहता है जैसे स्लैश प्रोडक्ट्स, राइट, और लेट्स से मैं पी वन, ठीक है। अब यही चीज़ मैं कॉपी करूँगा और यहाँ पे लैपटॉप की जगह मोबाइल कर दूँगा, ठीक है। सॉरी यहाँ पे था क्या लैपटॉप, यहाँ पे पहले क्या था देखना पड़ेगा। सो यहाँ पे लैपटॉप था तो मोबाइल की जगह मैं लैपटॉप कर दूँगा, ये हो गया लैपटॉप। और यही चीज़ कॉपी करूँगा और यहाँ पे पी टू लेट्स से, ठीक है, और यही चीज़ मैं कॉपी करूँगा और यहाँ पे टैबलेट की जगह पेस्ट कर दूंगा और मैं यहाँ पे टैबलेट और इसका नाम दे रहा पी थ्री। बस नॉर्मल सा कन्फिगर बेसिक सा चेंजेस था, राइट। ये किस लिए किया, क्योंकि मैं अगर यहाँ पे प्रोडक्ट्स पे जाऊँ तो मुझे ऐसे लिंक दिखेगी और आप देख रहे हो ना हाईलाइट हो रही है। अब मैं मोबाइल पे जाऊँगा, लैपटॉप पे जाऊँगा तो एग्जैक्टली पेज खुल जाएगी। तो let's try करते हैं, राइट। तो अब देखिए स्लैश प्रोडक्ट्स है, जैसे मोबाइल पे करूँ तो slash product slash P one. लेकिन इस एक चीज़ देखने को क्या मिला, ये एक कंपोनेंट है, ये एक अलग कंपोनेंट है, राइट। क्योंकि ये देखो यहाँ पे आप देखेंगे, सॉरी ये देखिए मर्यादा में रह के बात करना है, तो प्रोडक्ट डिटेल में क्या आ रही है, ये देखिए दिस इज़ प्रोडक्ट डिटेल्स, और ये जो दिख रही है मेरा प्रोडक्ट के प्रोडक्ट का पार्ट है, यानी दो चीज़ साइड बाय साइड दिख रही है। साइड बाय साइड नहीं कहेंगे, एक के नीचे एक। और जाहिर सी बात है, देखिए यहाँ पे हुआ सेम ही है। ये जो चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी है ऐप जेस के अंदर, यहाँ पे मैंने क्या लिखा, मैंने बोला देखो भाई अगर स्लैश प्रोडक्ट दिखे तो प्रोडक्ट्स लोड करो, स्लैश प्रोडक्ट्स स्लैश कुछ भी दिखे तो फिर प्रोडक्ट डिटेल लोड करो। तो अब यहाँ पर जो राउटिंग वाला पार्ट है वो क्या बोल रहा है कि ठीक है जैसा तुमने बोला वैसे कर रहा हूँ। तो देखो पहले मैं यहाँ पे गया तो देखो स्लैश वेलकम और ऊपर क्या है स्टार्ट हो रहा है स्लैश प्रोडक्ट, कोई मैच नहीं। अच्छा यहाँ मैच कर गया स्लैश प्रोडक्ट, तो मैं ये लोड कर दूंगा, ठीक है। और फिर मैं नीचे जाऊँगा तो ये क्या करता है कि ये पूरा नीचे तक जाता है, मैच करते हुए जाता है नीचे तक और लोड करते हुए जाता है। यानी कि ऐसा नहीं कि ये लोड करके रुक गया, नहीं, ये नीचे फिर गया। जैसे ही नीचे गया तो क्या हुआ, अभी तक स्लैश प्रोडक्ट मैच किया था, उसके बाद क्या मैच किया, स्लैश प्रोडक्ट स्लैश कुछ भी है, जो, जो भी आपका पैरामीटर है, पैरम्स है, तो यहाँ पे ये भी मैच कर गया slash product slash P one, तो इसने इसको भी लोड कर दिया। यानी कि अपने पास दो कंपोनेंट लोड हो रही है साइड बाय साइड, है ना, मतलब एक के नीचे एक, पता नहीं साइड बाय साइड क्यों बोल रहा। एक तो ये नेविगेशन के लिए जो हमने प्रोडक्ट का लिस्ट दिखा रहे हैं, और दूसरा this is a product detail. Guys ये डिफ़ॉल्ट बिहेवियर है, इसके लिए इसको हम ब्लेम नहीं कर सकते, लेकिन इसको कंट्रोल कर सकते हैं। इसके लिए हमें कुछ इंपोर्ट करना पड़ेगा जिसका नाम क्या है, Switch. सो बेसिकली आप देख रहे हो यहाँ पे मैंने लिखा भी था, ठीक है, बहुत बड़ा हो गया, लेकिन यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे कैपिटल एस के साथ Switch, ठीक है। सजेशन भी आ रही है। Switch क्या करेगा, Switch बोलता है कि देखो मैं कंपोनेंट हूँ, मुझे चिल्ड्रन चाहिए। Switch चिल्ड्रन कैसे पास करते हैं, इसके अंदर ओपनिंग और क्लोजिंग टैग के बीच में पास करनी रहती है जे एस एक्स एलिमेंट जो मैं यहाँ पे पास कर रहा, यानी रिएक्ट के एलिमेंट्स। अब मैं क्या बोल रहा कि देखो जैसे ही तुम्हारा मैच हो जाए जो एड्रेस बार में है, तुम वही लोड करो, रुक जाओ, नीचे मत जाओ। अब यहाँ पे देखिए अगर उसने वेलकम मैच किया तो नीचे नहीं जाएगा, यहीं पे रुक जाएगा। स्लैश प्रोडक्ट मैच किया तो प्रोडक्ट्स लोड करके नीचे नहीं जाएगा। पहले क्या हो रहा था, ऊपर से नीचे तक जा रहा था। इसी के साथ अगर मैं वेलकम पे क्लिक करूँ तो वेलकम लोड होता है, प्रोडक्ट्स पे करूँ तो प्रोडक्ट्स लोड होता है, राइट, यानी स्लैश प्रोडक्ट्स जैसे मैच करता है वहीं लोड करके रुक जाता है। लेकिन अब मैं अगर किसी एक पे क्लिक करूँ, एग्जाम्पल मोबाइल, तो देखिए यूआरएल चेंज होती है लेकिन मेरा कंपोनेंट नहीं दिख रहा, राइट। यानी कि बेसिकली प्रोडक्ट डिटेल्स दिखनी चाहिए थी, ये क्यों नहीं दिख रही? जाहिर सी बात है ये वाला राउट तक पहुंच नहीं रहा है, यानी कि ये क्या कर रहा है, यहाँ पर जो है राइट लिखा हुआ उसमें स्लैश प्रोडक्ट मैच कर जाता है, इसको लगता है कि भाई मैं यही तो ढूंढ रहा, और उसके बाद ये लोड करके निकल लेता है। लेकिन ये नहीं देख रहा कि स्लैश प्रोडक्ट के बाद मेरा स्लैश पी वन है यानी पी टू है, जो भी है कुछ है, यानी कि बेसिकली इसका राउट ये है, तो ये लोड होना चाहिए था, राइट। यहाँ पे जो हो रहा है बहुत कैची थिंग है, अगर आप ध्यान दें तो समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो हो रहा है सिर्फ इतना हो रहा है कि अगर आप कहीं पे भी क्लिक करते हो welcome products, तो अपनी राउट चेंज होती है। उसका रीज़न क्या है, ये कोड रीरन होता है। यानी कि यहाँ पे हो क्या रहा है, सिर्फ इतना ही राउट कंपेयर करता है कि क्या आपने जो वैल्यू दिया है यहाँ पे पाथ पे, राइट, वो आपके एड्रेस बार में है। तो अभी देखो मैं प्रोडक्ट्स पे हूँ, Exact है, राइट, यानी कि मेरे एड्रेस बार में ये है। अब तो वहाँ से ये प्रोडक्ट्स दिखाकर निकल जाता है। अब मैं let's say mobile पे क्लिक कर रहा हूँ तो अब मेरा यूआरएल चेंज हुआ slash product slash P one, लेकिन मेरा कंपोनेंट नहीं आया। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि ये फिर से कोड रन हुआ ऊपर से नीचे, राइट, welcome नहीं मैच किया। अब इसने चेक किया पाथ स्लैश प्रोडक्ट, क्या स्लैश प्रोडक्ट वैल्यू मेरे एड्रेस बार में है? हाँ है, स्लैश प्रोडक्ट है, इसका मतलब मैं यही लोड कर रहा, अब रिटर्न हो जाओ, मतलब निकल जाओ इधर से। इसका मतलब एक सिंपल कंपेयरिंग एल्गोरिदम चल रहा है, राइट, कि भाई जब भी नेविगेशन चेंज हो तो आप इस कोड को रन करो और चेक करो कौन सा वैल्यू नेविगेशन बार में है। सो स्लैश प्रोडक्ट है, हाँ है, इवन दो आप यहाँ पे स्लैश पी वन है इसको जाने दो, लेकिन स्लैश प्रोडक्ट है तो मतलब आप यही लोड कर पा रहे हो, राइट। अब चाहे अलग बात हो कि मेरे नेविगेशन बार में ये भी है, लेकिन फ़र्क नहीं पड़ता, क्यों? क्योंकि ये कोड फिर से ऊपर से रन होगा, फिर ये मैच करेगा और यहाँ से निकल जाएगा। अब एक ये है कि मैं इसको ऊपर शिफ्ट कर दूँ, ठीक है। इससे क्या होगा, जब ये कोड फिर से रन होगा नेविगेशन चेंज होने पे, तो क्या चेक होगा कि ये वाला वैल्यू मेरे नेविगेशन बार में है क्या। देखो अभी ये वाला वैल्यू सेम मेरे नेविगेशन बार में, क्योंकि मेरा लास्ट वाला पैरम डायनेमिक है तो है, इसलिए मैच कर गया है ना। उसके बाद यहाँ से नीचे नहीं आया, यहाँ से नीचे नहीं आया और निकल लिया। अब वही अगर मैं प्रोडक्ट पे क्लिक करूँ और मैं स्लैश प्रोडक्ट पे जाऊँ तो फिर से कोड रन हुई, ये चेक किया क्या ये वैल्यू है, नहीं, क्या ये वैल्यू है, नहीं, ये वैल्यू नहीं है हमारे, राइट। अगर आप नेविगेशन बार में चेक करो तो स्लैश प्रोडक्ट है और मेरा वैल्यू क्या है, slash product slash product ID, right. So ये वैल्यू नेविगेशन बार में नहीं, इसलिए यहाँ पे मैच नहीं किया, नीचे गया। क्या ये वैल्यू है, हाँ है। यानी कि बस यहाँ पे सिंपल कंपेयरिंग है। यहाँ अगर मैं देखिए कॉपी करूँ, आप यहाँ पे सिंपल javascript से भी कर सकते हो। तो मैंने क्या किया, ये जो है नेविगेशन बार में कॉपी किया और यहाँ पेस्ट किया, ठीक है। और यहाँ पे मैं इंक्लूड्स यूज़ कर रहा, ठीक है, यहाँ पर। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, जो राउट है ये पास करूँगा। सो ये वाले पार्ट कॉपी करूँगा और लेट्स से मुझे पता है कि यहाँ पर कुछ भी आएगा, स्लैश पी वन या पी टू जो भी, लेट्स से मैं पी वन देता हूँ, सो ये फॉल्स हो गया, राइट।
तो ये मैच नहीं किया। इसी कारण क्या हुआ, ये मैच ये यहाँ पे नहीं आया और ये यहाँ पे नीचे रन होने को आगे गया। इसीलिए अगर मैं यहाँ पे स्लैश प्रोडक्ट कर दूँ तो ये देखिए मैच कर जाता है और ये ट्रू हो जाता है, यानी कि इसको रेंडर करना चाहिए। और वही चीज़ मैं अगर इस पर मोबाइल पे क्लिक करूँ तो क्या हो रहा है, अभी मेरा क्या address slash product P one, right. So ये ऊपर आया पहले, तो ये एग्जैक्टली यहाँ पे लेट्स से ये मैच, तो ये तो ट्रू हो जाएगा, राइट। जैसे ही ट्रू होगा ये नीचे नहीं जाएगा। यही चीज़ मैं अगर उल्टा कर रहा था तो क्या हो रहा था, आप ध्यान दीजिए, राइट। अभी कैसा है, इवन दो मैं स्लैश प्रोडक्ट पी वन पे हूँ, लेकिन मेरा कंपोनेंट क्या दिख रहा है, वही प्रोडक्ट वाला, राइट। रीज़न क्या है, अगर मैं इसको कॉपी करूँ, मैं यहाँ पे पेस्ट करूँ, डॉट इंक्लूड्स करूँ, ठीक है, तो और यहाँ पे मैं ऊपर से नीचे चेक करते हुए जाऊँ, वेलकम नहीं मैच करेगा, स्लैश प्रोडक्ट, ये तो देखने से पता चल रहा है वेलकम का, लेकिन मैं स्लैश प्रोडक्ट एंटर करता हूँ तो जैसे ही मैं एंटर करूँगा ये क्या आ रहा है, ट्रू, यानी कि हाँ यही वाला चीज़ लोड करना है, ऐसे ही इसको पता चल रहा है, इसीलिए इस वजह से अपना नीचे वाला लोड नहीं हो रहा है, इवन दो यूआरएल सेम है, है ना। तो यहाँ पे सिंपल सा इंक्लूड्स चेक करता है, ये आपका नेविगेशन का है और ये आपका वैल्यू राउट्स में जो दिया है वो। सो यहाँ पे ट्रू आ रही है, इसीलिए नीचे नहीं जाता, इसलिए मैंने क्या किया, रिवर्स कर दिया इसको। रिवर्स में मैंने क्या किया, मैं बोला ठीक है जब इंक्लूड चेक कर रहे हो तो जाहिर सी बात है अगर ये एग्जैक्ट ये आता है तो पहले मिलेगा, है ना, और यही हो जाएगा। आई होप आप समझ पा रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। लेकिन लेट्स से कि ये तो वर्क अराउंड है, लेट्स से मैं एज अ प्रोफेशनल जैसा लिखते हैं वैसे लिखना चाहूँगा, जो डिफ मतलब कि जैसा रिएक्ट बोलता है, ठीक है। तो मैं वापस रिवर्ट करूँगा और ये देखिए, क्योंकि पहले मेरा ये कंपोनेंट, उसके बाद ये कंपोनेंट, स्लैश प्रोडक्ट, उसके बाद अगर उसके बाद कोई जाना चाहेगा तो slash product slash P one P two जो भी है। तो लेकिन ये ऐसे एग्जैक्ट काम नहीं कर रहा है क्योंकि ये मैच करने के बाद नीचे जाता ही नहीं। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एग्जैक्ट कीवर्ड यूज़ करूँगा, ठीक है। एग्जैक्ट कीवर्ड बेसिकली अगर आपने कुछ नहीं पास किया तो बाय डिफॉल्ट ट्रू होता है, राइट। एग्जाम्पल के लिए जैसा होता है ना, डिसेबल्ड आप लगाते हो तो लगाना ही मतलब क्या है, ट्रू होता है। तो यहाँ पे मैंने एग्जैक्ट कीवर्ड यूज़ किया जो रिएक्ट की ओर से राउट के ऊपर देना है, ठीक है। अगर आप ऐसे अब यूज़ करते हो ना तो रिफ्रेश मैं करता हूँ तो ये देखो अभी सही काम करेगा। लेट्स से वेलकम पे गया, सही काम कर रहा है, प्रोडक्ट पे गया सही काम कर रहा है, मोबाइल पे गया सही काम कर रहा है। अभी एग्जाम से ही मतलब कैसे हालात चेंज हो गए, सिंपल सा। मैं अब क्या कह रहा कि भाई देखो मुझे पता है कि यहाँ पर बेसिकली इवन दो मैं इस पे हूँ, राइट, ये चीज़ आप कह रहे हो कि फिर से चेक करो, ठीक है। यहाँ पे मैंने पेस्ट किया, अब रिएक्ट देखेगा कि अच्छा ओके नेविगेशन मेरे ब्राउज़र के एड्रेस बार में ये है और मैं राउट्स कंपेयर करूँगा। राउट्स कंपेयर करने के लिए लेट्स से क्या होगा, शुरू से नीचे रन होगा, ऊपर से नीचे। सो ये तो ऐसे भी नहीं मिलेगा, इसका आया स्लैश प्रोडक्ट, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर दिया और ये देखिए ट्रू आ रहा है। ये ट्रू आ रहा है तो जाहिर सी बात है ये लोड होना चाहिए था, राइट। लेकिन लोड क्या हुआ, एग्जैक्ट जो मेरा यूआरएल है वही है ना। तो अभी कैसे हो रहा है, क्योंकि यहाँ तो ट्रू आ रहा था पिछले बार, अगर मैं वही चीज़ मैं एग्जैक्ट हटा दूंगा तो ये देखो क्या होगा, लिस्ट ऑफ कंपोनेंट आ जाएगी। इसका मतलब सिंपल सा है, मैं कह रहा कि भाई देखो इवन दो अब मैं ऐसे नहीं मैच कर रहा कि भाई जो मेरा वैल्यू है वो क्या नेविगेशन बार में है, ये नहीं कर रहा। मैं कह रहा क्या मेरा एग्जैक्ट वैल्यू जो मैंने यहाँ दिया है नेविगेशन बार में एग्जैक्ट तो नहीं है, स्लैश पी वन है, राइट। और वही मैं अगर नीचे चेक कर रहा तो क्या मेरा एग्जैक्ट वैल्यू नेविगेशन बार में, हाँ, क्योंकि स्लैश प्रोडक्ट के बाद पी वन डायनेमिक यानी प्रोडक्ट आईडी डायनेमिक है तो मैच करता है। तो ये हमारा सही तरीका है यूज़ करने का और इससे हमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगा। सो हमने क्या सीखा, Switch, राइट, और दूसरा क्या, exact keyword. So I hope आपको वीडियो समझ में आया होगा। मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।